नमस्कार दोस्तों, आप से भी का स्वाज़त है मेरे व्लॉगिंग चैनल पे, मेरे फिर्स्ट व्लॉगिंग चैनल पे, मैं पहली बार जा रहा हूं अपने व्लॉगिंग ट्रिप पे, जो की है राजस्थान में, आप थम्यत से आप लोग को मालूम पड़ी गया होगा, इसस से शूट नहीं कर रहा हूं, यह कोई बहुत महंगी फोटो, कैमेरा से मैं शूट नहीं कर रहा हूं, सिर्फ मॉबाइल व्लॉगिंग है, सो प्लीज आप जज्ज मत करिएगा, आपके लिए कंटेंट अच्छ है, लेकिन बस यह है कि, आप सपोर्ट करते रहेंगे, तो मैं आइफोन भी खरीद दूँगा, कैमेरा भी खरीद दूँगा, और चैनल ग्रो ऐसे ही करते रहूंगा, बस आप लोग के लिए, सब कुछ, सो मिलते हैं, और स्टार्ट करते हैं, मेरे जिए कैमेरा से, अपना व्लॉगिंग, वान, टू, टू, त्री, गॉ, दस मिट, दस मि अपना भी खरीद दूँगा, इस ओंपली ट्रेल मिली है, लेकिन सीट की अफेक्शन नहीं करते हैं, और भाएं की लोगे एक बाई, नहीं है, भाई, बास अभी ओचेक्टे, इसे जित्ता चल्दी हो सके, बिर भाई आज बोल रहे हैं, के ट्रेन खाली है, लेके नभी दे इसे सीट का वेट करते करते, खड़े रहे रहे के सीट मिली गई आखिर, मौजम भी बैढ़ गया है, सीट पे, आराम सोपर, और होफुली मुझे भी सीट मिल गई है, वो भी, I am very lucky की, विंडो सीट मिल गई है मुझको, अभी हम पहुंचे हैं सूरत, अभी सूरत से अभी और थ्री अन्हाफ आर्स हैं, अमदाबाद, सो ऐसे ही विंडो सीट मिल गई है, तो अभी कोई टेंशन ही नहीं है, छे गंट पे ठालो, छे गंटे बैट जाएंगे, थोड़ा वड़ा पाओ, और कुछ विंडो सीट पे बैट के नजारे देखते देखते और एक दुसरे पोज़का हैं, एक बज़े का ट्रेन आगए, पांच बज़े का ट्रेन हे, तो पांस बज़े का ट्रेन की पकडने हैं, तब तक हम बजे अज़े का एक ल का करेंगे, कुछ आईड़िया नहीं, चाहद ऐसे सो ना पर सकता है पॉसिबल हो लेकिन कुछ तो प्लान करते हैं फिलाल देख रहे हैं पेट बूजा करने जाना पड़ेगा कुछ खाया नहीं है बहुत लगा तकड़ा हराम का खा खा कर और शराप पी पिकर गेंड आपन गया है तू तो दोस्तों जैसे ही अमदावाद स्टेशन से निकले हमको दिखा एक भुर्जी पाओ और अमलेट पाओ का शौप तो वहां पे गए हम अमिद भाई के पास वहां जाकर हम लोग ने खाया अमलेट पाओ और भुर्जी पाओ एंड उन्हों ने हमारे साथ फोटो भी सो ट्रेन में बैठे बैठे सुबह भी हो गई है अबस अभी हम पहुचनी वाले हैं इंतिजार की घडियां खतम होने वाली है हम पहुचने वाले हैं जोदपूर जोदपूर पहुच के सारी चीज़े एक्स्प्रोर करना है और आप लोग को भी बताना है So guys, here we reached our destination, finally, train 10 minutes late है, and, वहुच गह है, शौदा हास के चरनी के बाद, जोद्पूर रेलवे स्टेशन, रीडवलप्मेंट, रीडवलप किया इसको, बॉट ब्यूटिफुल है, अगर स्टेशन इतना सुन्दर हो सकता है, तो सहर कितना सुन्दर होगा है, क्या बात कह दीवे ने, फिक है, इसी उमीद से, निकलते हैं स्टेशन से बाहर, और जाके देखते हैं, इस फूटी कहां, मिल सकता है, रेंड पे, हम रुके हैं यहां पे, बॉंबे लॉज रिसिडिंटी, इसी नोने, इसी दोनों रूम है, बेस्ट पाड़ अफ दिस काड़ इस, कि आपको बता देगा, कि जोट्पूर में कौन-कौन सी जगह खूं सकते हैं, हाइलाइटेड है, दस जगह है, हम इसमें से ट्राइए करेंगे, करिवन-करिवन छे जगह, एट लीस्ट कवर पर उठकर पाया है, आज के दिन, राइट, स्कूटी हम ले लिया है, आपको थोड़ी दिन में बताते हैं, कि कौन सा स्कूटी है, कितना रेट लागा है, बाकि जो रूम का रेट है, वो है 600 रुपीज, बहुती बहुती स्पेशियस है, बहुती अच्छा रूम है, कोई उश्यो नहीं है, पानी, गरम पानी का भी दि करने के लिए भाई, ओके, आज जोतपूर में इस से बबाल मचाएंगे तुम, इस से अंगार लगा देंगे, बैस गाईस, तो फ्रेश हो गए अंगलोग, बस अभी रेडी होंगे, अभी रेडी होंगे, रेडी होंगे, निकलेंगे, शूज वो सब कलक कर लिए है, तो मिल ट्राइपॉड भी निकाल लिया है, ओल सेट टू गो, ओके, मिलते हैं एक छोटा से ब्रेक के बड़, जे रहे भाई गाड़ी अपनी, आरजे वन नाइन डी, एच, एट फाइट फाइट, दोनों के पास एक हेलमेट, हेलमेट इस जरूरी, चूंकि हेलमेट बिना पुलिस थाइट रूपीज एन हमारे सिफ्टी के लिए भी सहिए, तो पहले हम जाएंगे पेट्रोल भड़ाएंगे, उसके बाद जाएंगे हमारे पहले लोकेशन पे जो है, मेरान गड़ फोट, फोट फोट पूस्ट, पूस्ट, शू गयाइस कूटी जो हमने रेंट पे लिए है वो है, फ्रॉम महादेव ट्रावल्स, जो की जोदपूर स्टेशन के थोड़े ही निजदीक है, मतलब सामने ही है, तो स्कूटी हम लोग ने ली फोर थ्री अंडर्ड रूपीज पर डे, मतलब पेट्रोल तुमारा, तुम कितना भी चलाओ, थ्री अंडर्ड रूपीज अब हमने ओडर किया है, चोले बटूरे और आलो के पराठे, जड़े श्वीट्स हमारे महरांगर फोर्ट जाने के रास्ते में ही पढ़ता है, अभी आसे और फैट दो किलो मेटर होगा महरांगर फोर्ट, देखते हैं का क्या टेस्ट है, फिर आपको लोग को रिव्यू द और आलो पराठे के साथ दही और चटनी, अलू पराठा का साइज उननों बोला इतना है, तो कि देखता हूं मैं कितना है, मालो में पामिन पड़ेगा, लेट सी, बेट और बाच, अस्टी बटेट याना होता है, इस बुड यार, इस बुड, तीस्ती, असी रुपई ज्वा, बाई छोले भटूरे भी आगए, लेकिन, भटूरे में, हाँ, भटूरे में उपना ताकत नहीं है, ठीक है, रेकें, नोट सो गुड, पेट बढ़ जाएगा, लेकिन भट स्वाद नहीं है, पेट बढ़ जाएगा, लेकिन स्वाद नहीं उतना, खास, मेरे दोस्तों, जैसे-जैसे मैं महरांगेट फोट की तरफ बढ़ रहा था, मेरे दिमाग में बस एक ही एकसाइटमेंट था, और एक ही चीज़ दिल में मैं नर्वस था, कि मैं किस तरीके से आपको सब कुछ बताऊंगा, किस तरीके से आपको मैं कनवे करूंगा सारी चीज़े, बट जैसे जैसे मैं मेरांकेट फोर्ड की तरफ बढ़ता गया उसकी खूबसूरती के वज़े से मैं अपने आप सारी चीजे डिक्टेट करता रहा जैसे कि मेरे को सब कुछ पता है तो गाइस आप लोग भी मैं जो भोड रहा हूं उसको ध्यान से सुनिये गए क्योंकि ये काफी हिस्टोरिकल चीज है और जादतर लोग जादतर व्लॉग्स में ये चीज नहीं बता पाते है सो मैं आपको पूरी तरीके से जान करी दूँगा इस चीज के बरेंगे तो प्लीज सुनते रहिए इसका बहुत बड़ा हिस्ट्री है जो मैं आपको बताना चाहता हूं ये जो फोर्ट है ये टोटल 1200 एकर में फैला हुआ है इसको बनाया गया था भाई राओ जोधा जी वो राजपूत थे काफी सारे हिस्टोरिकल चीजें है इसके अंदर जैसे कि म्यूजियम इसका जो फॉल्स पे जो कार्विंग्स है प्लस यहां पे अभी भी मैंने खुद पर्सनली देखा कि कैनन बॉल्स जो युद में यूज होते हैं जो गोले गिरते हैं युद में तो उसके निशान अभी भी उनके दिवालों पे लग हैं मौजूद जो कि आप साफ देख सकते हैं मैं आगे दिखाऊंगा आप लोग को एंड यहां पे एक नया चीज चालू हुआ है जिसको जिप लाइनिंग भी कहते हैं आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया एंड सो एंट्री करते हैं यहां इस एंट्री का जो टिकेट है वो है 150 पर परसन फॉर इंडियन एंड फॉरिडर्स के लिए कोछ चलाग अमाउंट है एंड फॉर फॉर पर परसन जैसे यहां अप अंदर गुसेंगे वहाँ पे एक पाल की शॉप एंड कैफे है कैफे टाइप जहांसे आप स्नेक्स एंड बूरेजिस खा सकते हैं एंड काफी अच्छा सिटिंग एरिया एंड भी है आपको मैं आगे दिखाता हूं जिसकी बात मैं कर रहा था देखिए अभी भी यह जो स्पार्ट्स हैं यह वो कैनन बॉल्स के हैं जो आके गिरे थे कि शात स्कंग respiratory सुबिसकत कि वह नह थे किरिंग मरक मैं ए दोट्री अंप ए मिला तरक यू just आप एंटरिंग पालकी खाना तो इगेस इस पालकी इंगेट राजा लोग बैठते थे वो पालकी आए गाहस या फिर जो भगवान को आए गांगोर फेस्टिबल होता है विसमें जो पालकी बनाता है वो है इस दोनो स्पाल में अगें इस रही हिस्तोरिकल है वोड़न फ्रेम विट नोगें बंजेब कॉन्पी बिदिए डिलिएंग वल्वड चैनलपी ब्रोकर्द वर्क किया जर्ड राजा लिए इस तर्या है था आते हो के ऊपर बेटते हैं तो यह होगा एगास वाओ गाइस उसके बाद हम एंटर किये दौलत खाना में जहां पर कीमती एमुनेशन्स एंड जो ज्वेलरी इस थे राजा महराजाओ के तलवार फिर उसके बाद खंजर उसके बाद जो ढाल रहती थी उनके जो कॉस्ट्यूम्स रहते थे वो सारे रखे गए थे यहां पर म्यूजियम में एंड बहुत ही हिस्टोरिकल आपको मैं दिखा रहा हूं सब आप दिखा रहा हूं अ नहीं में एंगल रहा यहा हूं से ईडाओ हूं घूनाका तहा हूं यह और आपको मैं रहा हूं हूं झाल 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 बेठएग घर इसका डिसको लाइट निद में खेते हैं वह असा नहीं कर आए कि अभी महाँ है जल्दी करिये अशा बेभी पाल की यह वच्छों का इसकी निकर जाए वच्छों की पाल की यह सब हाथ है राणी की पाल की देख ली राजा की पाल की देख ली बच्छों की तो होगी ना कुल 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 का मांचिया घुम तो कहते हैं मैंक 1, 2, 3, 5, 6, 7, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 14, 15, 16, 20, 21,-19 अशसम मैं अधो आपा अधो शूआ है सो गाइज विए और घ्रमेंट के साथ और हस्ते खेलते हमने अपना महरांगड किला का पूरा व्यूर ग्लीट किया बस एक आखरी व्यू था जो आप लोग को दिखाना काफी ज़रूरी है तो बने रहे हैं अंदे साथ हमारा महरांगर फोर्ट का जैनी कम्पीट होता हुआ हम अगी जाएंगे आगे और किसी जगह पर ताइमिंग फाइट हटी कोई क्लूज हो जाता है तो प्लीज पाइड लेके आईएगा और दिखियेगा महरांगर की लगों बीपी एक्स्पोर करने के बाद हम पहुचे और घंटा घर पे जहां पर हमने पिया मलाई लसी वो भी अरोडा चार्ट सेंटर से अरोडा चार्ट सेंटर जो है वो ओल्ड घंटा घर के जब सामने ही मौजूद है और आपको अलगला टाइब के स्वीट्स फरसान और लसी मिल जाएगा मैं रिकमेंड करूगा कि अगर आप ओल्ड घंटा घर के तरफ आते हैं तो यहां से रसी ज़रूर वीजे और मार्केर से सीधे हम जाब आपको तूर जी के जालगा पर जहां एक स्टेफल है और रहां के बहुत अमेजिक व्यू है यहां का स्पेशल व्यू देखें तो गाइज यह तूर जी का जालगा जो है वह महाराजा जैसिंग राथाओर जी ने बनाया था 1724 के टाइम पर एंड यह जो पानी है यह 300 फीट देप्थ है और सारे स्टेप्स जो है वह वहां तक पहुचते हैं और वहां पर हम मिले हमारे एक फ्रेंड से जिनका नाम था जाए और बहुत ही अच्छे नेचर के हैं वह और उन्होंने हमको पूरे जोदपूर के बारे मे पताया एंड उनसे काफी अच्छी बॉंडिंग हुई उन्होंने अमारे चैनल को भी सब्सक्राइब किया थैंक यू जैजी एंड आई गैस आप जल्दी से जल्दी डिने चाहे दमान आए और हमसे मिले थैंक यू तूर जी के जालरे के बाद हम पहुचे मनोर गाडन में मनोर गाडन जो है वो सिक्ट सेंचुरी का बना है महरांगर फोर्ट की भी पहले राथो डाइनेस्टी तब रोल करती थी एंड कहते हैं कि यह डावरी में उनको मिला था आफ्टर मेरेज एंड अभी वहां पे नाइ दिखेंगी एंड काफी अच्छी चीज़े हैं उसी के साथ वहां पे एक और चीज़ खास है जो है बहरो जी का मंदर आप जाहिएंगा तो वहां पे ज़रूर दर्शन करिए आप लोग को अच्छा लगेगा अगर आपको खाना लेना है तो मुला जी का धाबा और राजा चिकन कॉर्णर आपको कभी अपसेट नहीं करेंगे ना रिकमेंट करूँगा कि आप वहां जाए और वहां पे जाके चिकन की कोई भी डिशिज आप ले सकते हैं और आपको मिलेगा एक रीजनेवल रेट पे तो टाइम फर पेट पूजा गाइस तो गाईज अभी मुलोग टे खाना खा लिया है और चिकन काफी देश्टी था अफर देट अभी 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 ब्लोग ने पैकिंगी स्टार्ट कर दिया है क्योंकि हमें अभी जाना है जो तो से डारेक जैपूर क्योंकि जैपूर एक्स्पोर करना भी पाकी है अभी मैं डिस्प्लोज नहीं करूँगा एंड प्लीज बने रहिए मेरे कॉंटेंट को प्यार देते रहिए और मैं आपको बिलूँगा नेक्स ब्लॉग पर तब तक के लिए प्लीज लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब शेर जरूर करिएगा क्योंकि यह नया चैनल है आप लोग के प्यार से ही मुझे सपोर्ट मिलेगा एंड बस यही मिलते रहेंगे